नमस्कार, मैं Suraj Kumar और आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। अगर आप EPF मेंबर्स हैं, आपका EPF में अकाउंट है और यहाँ पर मेंबर पासबुक में आकर के आप अगर आप बैलेंस अपना चेक करना चाहते हैं या फिर क्लेम स्टेटस, जैसे आप यहाँ पर uan नंबर हो गया, पासवर्ड, कैप्चा एंटर करने के अगर आप लॉगिन करते हैं और यहाँ पे बहुत सारे लोग जो कि यहाँ पे लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे जो कि एरर आपको देखने को मिलता है, dear member your UAN linked mobile is also linked with more two UAN। तो आपको इस तरीके से यहाँ पे एरर देखने को मिलता है, यहाँ पे जो कि आप लॉगिन नहीं कर पाते हैं। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं और ये किन किन अकाउंट में, किन किन के PF अकाउंट में ये जो कि एरर आपको देखने को मिल सकता है। तो चलिए वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को एक लाइक, अगर आप हमारे चैनल पर इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दिएगा। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में EPF से रिलेटेड आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे कि कैसे यहाँ पे आप केवाईसी कर सकते हैं, बैंक अकाउंट यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, EPF से रिलेटेड और भी वीडियोस आपको मिल जाएंगे। तो आपको करना क्या है, अगर आपके भी अकाउंट में इस तरीके का एरर आ रहा है, अगर आप यहाँ पे लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको करना क्या है, आपको सिंपली जो है कि यहाँ पर सर्च बार में आपको टाइप करना है। टाइप करके आपको जो uan मेंबर का पोर्टल है, आपको जो uan मेंबर का जो पोर्टल है, आपको यहाँ पे मेंबर होम, इसमें आपको लॉगिन हो जाना है। जैसे आप सर्च करेंगे uan मेंबर तो फर्स्ट में ही आपको एक Link देखने को मिलेगा आ, मेंबर होम। तो आपको इस पर क्लिक करके जो है कि आपको uan मेंबर जो पोर्टल है ये जो है, इसमें आपको अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन में कर रहे हैं तो यहाँ पे थ्री डॉट में क्लिक करके, यहाँ पे क्लिक करके आप जो किसको यहाँ से डेस्कटॉप साइट को ऑन कर लेंगे। और ऑन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपका जो uan नंबर हो गया, पासवर्ड हो गया और उसके बाद कैप्चा एंटर करने आपको साइनिंग यानी कि लॉगिन आपको कर लेना है। तो हम यहाँ और यहाँ पर लॉगिन होने के बाद यहाँ पे नॉमिनेशन, यहाँ पे नोटिफिकेशन अलर्ट आपको इसको लेटर कर देना है। और यहाँ पे आप देखेंगे कई सारे आपको ऑप्शंस मिलते हैं। यहाँ पर एक हो गया, यहाँ पे होम हो गया, व्यू हो गया, मैनेज हो गया, अकाउंट हो गया, यहाँ पे ऑनलाइन सर्विस हो गया। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे मैनेज के ऊपर आपको क्लिक करना है। और जैसे आप मैनेज के ऊपर क्लिक करते हैं फिर से आपको कई सारे ऑप्शन यहाँ मिलता है। बेसिक डिटेल हो गया, कॉन्टैक्ट डिटेल हो गया, केवाईसी हो गया, ई नॉमिनेशन हो गया, मार्क एग्जिट हो गया। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल में जा करके आपका जो EPF में करंट मोबाइल नंबर Link है आपको उसको चेंज कर देना है। यानी कि जो आपका PF में जो मोबाइल नंबर Link है उसको चेंज करके कोई ऐसा नंबर आपको EPF में ऐड करना है जो कि किसी और PF अकाउंट में ना हो। ये एरर जो आ रहा है, ये एरर इसी इसलिए आ रहा है कि आपका जो मोबाइल नंबर है वो किसी और ये नंबर में Link है, तो एक मोबाइल नंबर जो है कि एक ही PF अकाउंट में Link होगा और जो है कि आपका वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना है, आपको EPF में ऐड करना है जो कि आपका मोबाइल नंबर आधार कार्ड से रजिस्टर्ड है। तो आपको करना क्या है कि इस वाले ऑप्शन में आकर के आपको मोबाइल नंबर यहाँ पे देख सकते हैं, ईमेल आईडी भी आपका शो होगा अगर आपका ईमेल आईडी ऐड होगा EPF में तो।
और यहाँ से आपको मोबाइल नंबर भी पता चल जाएगा कि आपका मोबाइल नंबर कौन सा है। और उसके बाद यहाँ पे देखेंगे verify your change mobile number, आप इसके ऊपर टिक करेंगे। जब आप यहाँ पे टिक करेंगे verify your change mobile number, तो यहाँ पे देख सकते हैं आधार लिंकेड मोबाइल नंबर। तो आपका जो मोबाइल नंबर होगा आपका PF में जो आधार कार्ड Link है, यानी कि आपका जो मोबाइल नंबर यहाँ पे जो एंटर करेंगे, जो आप चेंज करेंगे वो भी आपका EPF आधार कार्ड से वो Link होना चाहिए। और यहाँ पे आप मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, फिर यहाँ पे री एंटर you mobile number में, फिर उसके बाद आप क्या करेंगे यहाँ पे गेट मोबाइल ओटीपी क्लिक क्लिक करेंगे और उसके बाद आपके नंबर पे ओटीपी आएगा और ओटीपी जैसे आप सबमिट करेंगे तो आपका जो मोबाइल नंबर इस तरीके से यहाँ पे चेंज हो जाएगा। और उसके बाद आप अपना EPF passbook में जा कर के आप अपना बैलेंस हो गया या फिर क्लेम स्टेटस आप इजीली तरीके से आप चेक कर पाएंगे, आपको कोई भी एरर आपको वहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। एक मोबाइल नंबर जो है कि एक ही PF अकाउंट में Link होना चाहिए और अगर आपका एक से ज़्यादा EPF अकाउंट है तो पुराना वाला जो आपका EPF अकाउंट है उसको आप जो है कि प्रेजेंट PF में ट्रांसफ़र करा लें। और अगर मैं चाहता तो मैं आपको यहाँ पे लाइव भी जो कि यहाँ पे चेंज करके दिखा सकता था, लेकिन ये जो मेरा मोबाइल नंबर है ऑलरेडी मेरा आधार कार्ड से Link है, लेकिन जब ये अपडेट नहीं था EPF का कि एक मोबाइल एक नंबर जो है कि यहाँ पे PF में Link होना चाहिए, तो मैंने भी ये जो कि ये जो नंबर है कई सारे अलग अलग EPF में ऐड किए थे, तो ये तो मेरा ऑलरेडी Link ही है यहाँ पे आधार कार्ड से, तो इस बाकी सबसे जो मेरा जो मोबाइल नंबर वहाँ पे चेंज करना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप जो है कि अपना EPF में मोबाइल नंबर चेंज कर करके आप जो है कि इस आपका जो कि प्रॉब्लम सॉल्व हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा इंस्टाग्राम Link होगा, वहाँ पर भी जाकर मैं मैसेज कर सकते हैं। और आप पासबुक देखने के लिए गूगल में सर्च करते हैं कर सकते हैं UAN मेंबर पासबुक, या फिर जब आप मेंबर होम में लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर आप व्यू में क्लिक करेंगे और व्यू में क्लिक करने के बाद यहाँ पर भी आपको एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पर पासबुक। जब आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं ये आपको UAN मेंबर पासबुक में रिडायरेक्ट कर देता है, इसके थ्रू भी आप जा सकते हैं। और उसके बाद आप यहाँ पे अपना UAN नंबर एंटर करेंगे, पासवर्ड एंटर करेंगे, कैप्चा एंटर करेंगे और उसके बाद यहाँ पे आप जब लॉगिन करेंगे तो आपका जो है कि यहाँ पे आप लॉगिन करके आप पासबुक देख पाएंगे।